कुंजबे हारे जैराधा माधवा कुंजबे हारे गुपी जनाब लाभा गिर्वराधारे गुपी जनाब लाभा गिर्वराधारे गुपी जनाब लाभा गिर्वराधारे गुपी जनाब लाभा गिर्वरा गिर्वराधारे जनाब लाभा गिर्वरा गिर्वराधारे जनाब लाभा गिर्वराधारे जनाब लाभा गिर्वराधारे जैराधा माधावा कुझ जबिहार जैयों विष्णुपाद प्रमांस परिव्राज का चार्ज श्टोतर सत्ष्री स्रीमद अभय चरनार बिन भक्ति व्यदान्त स्वामी श्री लप्रपाद की जै अनन्त कोटी वैस्न वरिंद की जै नामा चार्ज श्री लहरिदास ठाकुर की जै प्रेम से कहो स्रीकृष्ण चैतन्य प्रभुनित्यानंद स्री अद्वईत गदाधर शिवासादि गौर भक्त बिन्द कीजर श्री श्री राधाकृष्ण गपिनात श्यामकुंड राधाकुंड गिरी गवर्धन कीजर श्री बिरिंदावन धाम की जा, श्री मायापूर नवदिव धाम की जा, श्री जगनात पुरी धाम की जा, श्री श्री जगनात बल्देव सुभद्रा की जा, गंगा माई की जा, यमना माई की जा, भक्ती देवी की जा, तुलसी महरानी की जा, ग्रन्थराज स्रीमत भागव पुर्तम की जय गौर्प्रेमानन्दिग। All Glories to the Semmel Devotage All Glories to the Semmel Devotage All Glories to the Semmel Devotage नमा ओम विष्णु पादाय क्रिष्ण प्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्ती वेदांत स्वामी इतिनामिने नमस्ते सारस्वत्देवे गौरवाली प्रचारले निर्विशेस सुन्यवादी पाश्चात देसतारले नमो महावदान्याय क्रिष्ण प्रेम प्रदायते क्रिष्ण आय क्रिष्ण चैतन्या नामने गौरत्विषे नमहं तप्तकांचन गौरांगी स्रीराधे भृंदावने स्वरी भिसभानु सुते देवी प्रनमामी हरी प्रियेन वांचा कल्पतर उभ्याष्च क्रिपासिंध भ्येवच पतिता नाम पावने भ्यो वैष्ण भ्यो नमो नमहं या स्री क्रिष्ण चैतन्या प्रभू नित्यानन्द स्रीआध्वात्गदाधर्श्रिवासादी गौरभक्तविंदा Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Om Namo Bhagavate Vāsudevāyā ओम नमो भगवते वासुदे वाया ओम नमो भगवते वासुदे वाया ओम नमो भगवते वासुदे वाया सत्यम दिशती अर्थितम अर्थितो रनाम नईनायेवा अर्थदह पुनह अर्थिता जतह स्वयं विधते भजताम अनिच्छताम इच्छा पिधानम निजपाद पल्लवं सत्यम दिशत्य अर्थितम अर्थितो रनाम नईवार्थदो यत्पुनर अर्थिता जतह स्वयं विधते भजताम अनिच्छताम इच्छा पिधानम निजपाद पल्लवं स्वयं सत्यम दिशत्य अर्थितम अर्थितो रनाम नईवार्थदो यत्पुनर अर्थिता जतह स्वयं विधते भजताम अनिच्छताम इच्छा पिधानम निजपाद पल्लवं स्वयं विधते भजताम अनिच्छताम इच्छा पिधते भजताम अनिच्छताम इच्छा पिधानम निजपाद पल्लवं स्वयं विधते भजताम स्वयं विधते भजताम अनिच्छताम स्वयं विधते भजताम स्वयं विधते भजताम स्वयं विधते भजताम सजय परिएढनां भी संदेतो हारा, सेवस्कों जबदीर Caoim亦ुरी कर दोड़ानց संदीर कमरती तो लदकी जनें सप्कोंपों नाम् धुष्टस दोय तोनर तान। नेवाद सजय तोय तोनर तायता हा। स्वयं विरत्य वजनाम इच्छाव इच्छा बिनानं जिवार बत्लव स्वयं विरत्य वजनाम इच्छा बिनानं जिवार बत्लव स्वयं विरत्य वजनाम इच्छा बिनानं जिवार बत्लव स्वयं विरत्य वजनाम इच्छा बिनानं जिवार बत्लव प्रेवार न рукत मुढकि गृते डिशतों, प्रेवंध्यम की टिशतों अधि GTC, आपिछा वित्छा मुढकि के लुएक ज़खाद ज़लन乐ौ टुचौर्Disभिन विर हें डिए वहाद हाया गाया ज्याथ हिर पलुट है गाया में को देका निचा नैगा निचा। सब्धार्थ सथ्यम सच मुच दिशती देता है अर्थितम अभिष्ट पदार्थ अर्थिता मांगने पर निणाम मनुश्यों के द्वारा न नहीं एवा निशंदे अर्थदा बर देने वाला या जो पुनह फिर अर्थिता बर की कामनाएं यतह जिसे से स्वयम साक्षात बिधद्ते परदान करता है भजताम भगवान की सेवा में निरत लोगों को अनिक्षताम निश्काम भावशे एक्षा पिधानम समस्त वांचित बस्तुएं निच्पाद पल्लवं अपने चरण कमलों पर अनबाद्यम तात्वर श्रील प्रहपाद जी की दवरा जी से वा अधिकाधिक बर मांगता रहे फिर भी भगवान प्रशनता पुरुवक ऐसे भगवान को अपने चरण कमलों में सरण देते हैं भले ही वह उसका इक्षुक न हो और सरणागत होने पर उसकी समस्त इक्षाएं पुरी हो जाती है यह स्री भगवान की विशेश अनुकंपा है अब दोराएंगे स्री भगवान उस भक्त की भवतिक अमनाओं की पूर्ति करते हैं जो सकाम भाव से उनके पास जाता है किन्तु यह भक्त को ऐसा बर नहीं देते जी से वा अधिकाधिक बर मांगता रहे फिर भी भगवान प्रशनता पुर्वक ऐसे भक्त को अपने चरण कमलों में सरण देते हैं भले ही वा उसका इचुक न हो और सरणागत होने पर उसकी समस्तिक शाएं पूरी हो जाती है यह स्री भगवान की विशेश अनुकंपा है पूर्ज पिछले असलोक में कहा गया है कि भक्त जन सिर्भगवान के पास सकाम भाव से पूँचते हैं इस असलोक में बताया गया है कि वे किस प्रकारून कामनाओं से अलग रखे जा सकते हैं सिर्मत भागवतम का असकंद दो अध्यायती नसलोक दस में इसका उपदेश हुआ है कामशर्व कामवा मुक्ष कामव उदारधी ति ब्रेण भक्त जोगेन यजेत पुरुषंपरम चाहे भावती कामनाओं से मुक्त हो या उनसे पुरुण अथ्वा परमातमा से दताकार होना मुक्ष की कामना चाहता हो मनुष्य को चाहिए कि भक्ति करे इसे नकेवल भक्त एक्षाएं पूरी होंगी बरनेक दिन ऐसा आएगा कि वो स्री भगवान के चरण कमलों की सेवा क्यातिरेक्त कुछ भी नहीं चाहेगा जो किसी उदेश से भगवान की सेवा करता है वो सकाम भक्त कहलाता है और जो बिना किसी उदेश के सेवा करता है वो आकाम भक्त कहलाता है श्री कृष्ण इतने दयालू है कि वे सकाम भक्त को आकाम भक्त बना देते हैं सुद भक्त अथवा आकाम भक्त में किसी प्रकार की कामना नहीं होती वो श्री भगवान के चरण कमलों की सेवा करके ही संतुष्ट रहता है भगवद गीता के अध्यायचा शुलक 22 में इसकी पुष्टी की गई है यम लब्ध्वाचा परम लाभम मन्यते नाधिकम ततः श्री भगवान के चरण कमलों की सेवा करने पर किसी अन्य बस्तू की इक्षा नहीं रह जाती यह भक्ती की सर्वच दसा है भगवान सकाम भक्त पर भी इतने द्यालू रहते हैं और उसकी इक्षाओं को इस परकार पुरुण करते हैं क्यों अकाम भक्त बन जाता है उदाहरणार्थ धुरुव महराज अपने पिताथ से भी बढ़कर उतम राज प्राप्त करने के लिए भक्त बने अंत में अकाम भक्त होकर उन्होंने भगवान से कहा स्वामीन कृतार्थस में बरम नयाचे हे स्वामी मैं परम संतुष्ट हूँ मैं किवल आपके चरंकर्णों की सेवा करना चाहता हूँ मुझे किसी संसारी किलाव की इक्षा नहीं है कभी-कभी छोटा बालग गंदी बस्तु को मुह में डालता है उसके माता पिता उसके मुँँ से उस बस्तु को निकाल कर उसे संदेश या कोई दूसरी मिठाई खाने को देते हैं वह भक्त जो भावतिक बर की इक्षा करता है ऐसे ही बालक के तुल्ल है भगवान इतने दयालू हैं कि वह उसकी समस्त भावतिक आमनाओं को हर कर उसे सर्वोच बर परदान करते हैं अता भावतिक आमनाओं के लिए भी स्री भावान के अतिरेक्ते किसी की पूजा नहीं करनी चाहिए जिसे उसकी समस्त कामनाएं पुरुण हो और अन्त में वह स्री भावान के धाम पहुंशके इसकी ब्याख्या स्री चैतन चर्टामरित में मध्य लीला अध्याय 22 असलोग 37 49 और 41 में इस प्रकार दी गई है अन्य कामी हो सकता है कि भक्त भगमान के चरण कमलों के अतिरेक्ते किसी अन्य बस्तू की काम ना करे यदि करे कृष्णे न भजन किन्तु यदि स्री कृष्ण की सेवा में अपने को लगाता है ना मांगी तेह कृष्ण तारे देना स्वा चरण उसके ना चाहने पर भी श्री कृष्ण उसे अपने चरण कमलों में सरण देते हैं श्री कृष्ण कहें श्री कृष्ण कहते हैं आमा भजे वह मेरी सेवा मेरत है मांगे विशय सुक तो भी इंद्रिये सुक चाहता है अमरित छाड़ी विशय मांगे ऐसा भक्त उस्पुरुष के तुल है जो अमरित छोड़कर विश्क की आचना करता है यही बड़ा मुर्ख यह उसकी नदानी है आमी बिग किन्तु मैं अनुभवी हूँ यह मुर्खे विशे केने दिव मैं ऐसे मुर्ख को भला क्यों कर भवतिक सुक देना चाहूंगा विशे भुलाईव मैं ऐसा करूंगा कि वह समस्त भवतिक कामनाओं को भोल जाए काम लागी कृष्ण भजे यदि कोई इंद्रियत रिप्ति के लिए भगवान की सेवा मेरत होता है पाय कृष्ण रशे उस्यंत में भगवान के चरण कमलों का श्वाद मिल जाता है काम चाड़ी दास हैते है अभिला से वह समस्त कामनाओं छोड़कर भगवान का चिंतन भगवान का चिरंतन सेवक बनना चाहता है वश्वश्वंस्त कामनाई छोड़कर भगवान का चिरंतन सेवक बनना चाहता है अरे किस्ट देव लोक में देवता लोग आपस में जूट करके और भारत वर्ष की बढ़ाई कर रहा है भारत वर्ष में जन्म लेना कितना दुरलब है इसको वे लोग बोल रहे है तरीश स्लोक में भगवान के स्वभाव के विशय में वो बोलते है सत्यम यह बात सत्य है कि भगवान अपने भग्त के और थितम मां को पूरा करते हैं सत्यम दिसती अर्थितम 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 का अर्थितम भगवान से जब प्रार्थना की जाती है मां की जाती है तो में अर्थितम वांचित बस्तु को देते हैं लेकिन नईवार्थ दो जद पुनरर्थिता जता फिर भी भगवान किस भग्त को वह अर्थ नहीं देते हैं वह बस्तु नहीं देते हैं जिस बस्तु के मिलने के बाद भी पुनरर्थिता जता कि और बस्तु के कामना रह जाएं नईवार्थ दो श्रीक्रेश्न अर्थद हैं अर्थद देते हैं लेकिन ऐसी कामना पूरी नहीं करते हैं जैसे कामनाय निरंतर बनी रहें बलकिवे स्वयम विधत्य भजताम अनिच्छताम जो भग्त भगवान से कुछ नहीं चाहते हैं जो समस्त इच्छाओं को समाप्त कर दता है इच्छा पिधानम भगवान का चरन कमल प्राप्त हो जाने के बाद और कोई भी कमना नहीं रह जाती हैं चरन कमल को यहां इच्छा पिधान कहा गया है पिधान पिधान मैंने सब को ढख देने वाला है पूरा कर देने वाला है इच्छा पिधानम निजपाद पल्लवम भगवान का कोई भी ओंग चरन कमल कहा जाता है यह द्यान रखना चाहिए कि जब चरन कमल कहा जाता है तो उसे भगवान का समग्र स्वारूप उनका सीख उनका कौर्ण उनकी नासिका उनका अधर कमल सब कुछ इसमें सम्मिली थे चरन कमल से केवल चरन ही बोध नहीं होता है भगवान अपना चरन कमल दे देते हैं भागत को इसकार्थ है अपने को दे देते हैं सबसे पहले वे अपने दिब श्रीविग्रह का दर्शन देते हैं और इसके साथ अपने दिब शरीर के सुगंध का अनभव कराते हैं भागत दर्शन करता है और इसके साथ भगवान में कितना सुगंध है इसका भी उव अनभव करने लगता है इसके बाद भगवान कुछ बोलते हैं और भागत कुछ बोलता है तो उस समय वो अपने करनेंद्रिये से भगवान के सब्दों की मधूरता सुनता है और उसे भगवान को छूने का सवभाग भी मिलता है और इसके बाद भगवान अपना प्रसाथ देते हैं तो रशनेंद्रिये से भी भगवान का अस्वादन करता है इस तरह अपने पाँचों ग्यानिंद्रियों से भगवान का अनुभव प्राप्त कर लिता है तो इन सब अनुभवों को चरण कमल की प्राप्ति से ही तुलना की गई है भगवान अपना चलन कमल दे देते हैं, मतलब अपने आपको दे देते हैं, अपना सुगंध देते हैं, अपना स्वब्द सुनाते हैं, और उस समय भगत सब कुछ भूल जाता है, कोई भी कामना उसकी बाकी नहीं रह जाती है, यहां तक कि मुक्ती की वासना भी समाप्त हो जाती है, चार प्रकार की जो मुक्ती है सर्ब से स्रेष्ट माने गए, पांच प्रकार की, उसे भी नहीं चाहता है, फिर स्वर्ग आदी की तो बात हीं क्या है, ब्रह्मा का पद भी वो नहीं चाहता है, इच्छा पिधानम, भगवान के सुन्दर रूप को देह करके, उनको चू करके, भक्त इतना आनन्दित होता है, कि उसे अन्य कोई भी कामन नहीं रह जाती है, इसको इच्छा पिधानम कहते हैं, चैतन चरतमृत में भगवान ने कहा है, क्रिष्ण कहे, आमा भजे, मांगे भिसे सुख, अम्रित चाड़ी बिस मांगे यही बड़ मुर्ख, भगवान कहते हैं, कोई भग्त मुझे भजता है, तो अपनी मुर्खता से वह विसे भग मांगता है, लेकिन उसकी तुलना कर है, क्रिष्ण की, जैसे कोई अम्रित चोड़ करके विस मांगे, तो विस मांगने वाले को मैं विस नहीं देता हूं, मैं तो जनकार हूँ ना, आमी विग्य, यही मुर्खे विसे के नहीं दिवा, मैं समझदार हूँ, मैं इस अग्य को विस क्यों दूँगा, निज चरन अम्रित दिया विसे भुलाईब, बल्कि मैं अपना चरन कमल दे करके उसकी विसे भुग की वासना को हर लेता हूँ, यह भगवान का सोभाव है, विसे भुग यह सब जीव को दुख देने वाले हैं, लेकिन अपनी मुर्खता बस वह इनको चाहता है, जितने भी विषय की बस्त्विय हैं, इंद्रिये की विषय हैं समसार में, यह सब दुख की योनी हैं, दुख हुत्पन करते हैं, नया नया दुख है, तो मुर्खता बस कभी-कभी भुग्त भी इसकी कामना करते हैं, लेकिन भगवान अपने भखत को सम्भालने वाले हैं, वे शाब कहते हैं, आमी विग्या, यही मुर्खे विषय केने दीवा, मैं क्यों विषय दूँगा, बलकि निज चर्ण अमिर्ट दिया विषय भुलाईब, अपना चर्ण कमल दे करके, मैं उसकी विषय वासना को दूर कर दूँगा, यही भगवान की परम विषयस्ता है, अता किसी भी प्रकार से, चाहे समस्त कामनाओं की कारण, यह आकाम भाव से, किसी वित्रह से भगवान क्रिष्ण का भवान करना चाहिए, आकाम सर्व कामवा मोक्ष काम उदार धी, तीवरेन भक्ति जोगेना जजेत पुर्शन परम, सुक्देव गुष्वामी ने कहा है, अकामा, चाहे निसकाम भाव से, यह सर्व कामा, यह सभी कामनाओं की पूर्ती के लिए, यहां तक कि मोक्ष की इक्षा भी हो, तो उसके लिए भगवान का ही भवजन करना चाहिए, सब तरह से क्रिष्ण हमको ठीक कर देंगे, हमको जो परम लाभ है वो देते हैं, चाहे भग्त मांगे या मनव मांगे, यह दया है भगवान की, और देवता मांगी हुई वस्तु को देते हैं, लेकिन स्री क्रिष्ण जिसमें हमारा हीत है वही करते हैं, बांगने पर गिलिगलाने पर भी देते नहीं हैं, जिसमें हमारा हीत है उसी को देते है यदि छोटा बच्चा आग पकड़ना चाहता है तो क्या माता उसको छूट दे देगी पकड़ने के नहीं वो साप को पकड़ना चाहे या तिक्ष नाथियार पकड़ना चाहे तो माता उसको पकड़ने नहीं देती है यह काट लेगा हाथ को इसको खरुच लग जाएगी तो इस प्रकार भगवान कृष्ने कोटी-कोटी माताओं से भी अधिक स्नहवान है अपने भक्त को वहानी करने वाली वस्त्वे नहीं देते हैं बल्कि वह प्रयास करता है लेने के लिए उद्योग करता है भगवान उसको भी विफल कर देते हैं वह अपना दर्शन देते हैं अपने स्ववरूप का अनभव कराते हैं अतह किसी भी प्रकार से उन्हीं की सरण में रहना चाहिए जोसे छोटा बच्छा अपने हीत अहीत की बात नहीं जानता है और कुछ भी मुझ में डाल लता है अगर बीस भी उसको दिया जाए तो उसको खाल लेगा लेकिन मा उसका निवालन करती है बीस नहीं लेने देगी यहां तकि मीटी भी नहीं खाने दती है तो इसी तरह भगवान अपने भगतों को ऊचीज देते ही नहीं है जो संसार में जनम मिर्तु में बांधने वाली चीज़े होती है भगत तो क्या क्या कामने नहीं करेगा कामने बहुत होती है कभी सोचेगा हमको बहुत बड़ा धन मिल जाए बहुत बड़ा पद मिल जाए लेकिन स्री कृष्ण वही करते हैं जिसमें उसका हीत होता है इन सब बांधने वाली बस्तुओं को नहीं देते हैं और भाक्त भी ऐसा होता है जब उसको रस निल जाता है क्रिष्ण भक्ति में तब भूल जाता है संसारिक विश्यों को यह भगवान की भक्ति का प्रभाव है और भगवान का सोभाव है कि वे सब समय रक्षा करते हैं यह अभी एक रक्षा है कि अपने भक्त के चित में किसी विश्य भोग की कामना होने ही न पावी अगर हो तो भी उसका बिनास कर देते हैं इसलिए देवता लोग कहा रहा है साथ भगवान इच्छा पूरी करते हैं जो इच्छा होते हैं लेकिन वह ऐसी इच्छा की पूर्ति नहीं करते हैं कि जत्पुनह अर्थिता फिर अर्थिता बनी रहे और भक्त में मांगने का भाव हमेशा बना रहे ऐसी इच्छा की पूर्ति नहीं करते हैं इच्छा की पूर्ति करते हैं जिसे इच्छा कभी हो ही नहीं, समस्त इच्छाओं की पूर्ति अपने आप हो जाती है, भगवान की रश का अनुभव होने पर कोई कामना नहीं रहती है, जैसे ध्रू महराज, ध्रू महराज बहुत बड़े समराज्य के लिए तपस्या किये मधुवन में, बहुत इच्छा थे उनकी कि मैं सबसे बड़ा धनवान ब्यक्ति बनू, यहां तक यह नारज जी से कहते हैं कि जो धन मनु महराज को नहीं मिला, और उससे पहले ब्रह्मा जी को भी जो धन प्राप्त नहीं है, वह धन मुझे चाहिए, नारज जी ने कह दिय कि चलो मैं तुहारे पिता को समझा देता हूं, तुमारे पिता तुमको राज दे देगे, तब धुमाहराज कहते हैं, हमको अब इस राज से क्या मकलब है, मैं सबसे बड़ा राज चाहता हूं, अल पाए बताए, तो नारज ने कह दिया, वो तो भगवान दे सकते हैं, तो द्रूर नारज जी की बात से मध्वन में तपस्या करने लगे, भगवान का चिंतन करने लगे, और जब भगवान उनके सामने प्रिकट हुए, तब असपस्ट कहे कि स्वामीन कृतार्थास्मी बरम न याचे, ये नाथ मैं धन्य हो गया, मैं वर नहीं मांगा, मैं खोजने चला था असपर्स मणी को, पारस पत्थर को, नहीं, मैं खोजने चला था काच को, काच खोज रहा था कूड़ा करकट में, और मुझको अकस्मात असपर्स मणी मिल गया, पारस पत्थर मिल गया, मैं द्धान की कामना से भजन किया, घरत्या किया, मध्वन आया, तपस्या किया, लेकिन मुझे आप मिल गए, आपका यह सुन्दर रूप देखने को मिला, आपका सुद्ध सोना, तो मुझे और कुछ नहीं चाहिए, और मुझे द्धान की कामना नहीं है, मैं कृतार्त हूँ इसी प्रकार से भग्त भगवान की सरण में रहता है, तो उसे भगवान के रस का अन्भव वही कराते हैं, यह भगवान पर ही जिम्वारी हैं, यह भग्ती कमार्ग ऐसा है, सभी बातों पर, सभी बातों में हमें भगवान पर आश्रित रहना है, कभी-कभी चिंता होती है भग्त को, कि हमारा क्या होगा, हमारा शरीर छुट जाएगा, तो हमको कौन ले जाएगा भगवान के धाम में, यह सब सोचने की आवसेक्ता ही नहीं है, सब कुछ भगवान पर निर्भार है, वो जहां ले जाना होगा ले जाएगा, जैसे ले जाना होगा ले जाएगा, किसी भी अस्थिती में जिन्ता करने की आवसेक्ता नहीं है, और कभी-कभी यह मन में होता है, कि यह भुबिशा भुब की कामनाय मन से जाती नहीं है, हम क्या करें, करने की कोई जरूरत नहीं है, बस भगवान का नाम जबते रहें, भगवान को प्रणाम करते रहें, हमारे लिए जो जरूरी है, जिसमें हमारा हीत है, वो वही करेंगे, अपनी चिन्ता करने की आवसेक्ता नहीं, सदा उनके सरण में रहना चाहिए, हरे खृष्णा हरे खृष्णा हरे खृष्णा हरे खृष्णा करेंगे उनका उपदेश है भगवत गीता में बड़ी स्रद्धा से उसका पालन करने की चेश्टा करने चाहिए जितना होता है उतना करेंगे जितना नहीं होगा वो सब कृष्णा करेंगे जितना उन्हेंने सक्ति दिया है समर्थ दिया है उस तो उतना करना चाहिए जो सक्ति से बाहर है वो सब सर्व सक्तिमान करेंगे हमारी जितनी सक्ति है उस सक्ति का उपयोग करें भगवान का जब करने में, भगवान के बारे में पढ़ने में भगवान को प्रणाम करने में कि जितनी सक्ति है उतना करें, जो सक्ति से बाहर है उसकी चिंता ना करें। कभी-कभी हम लोग सोचते हैं यह नहीं हो रहा है, यह नहीं हो रहा है, क्या करें। सभी भक्ति सब प्रकार से हम कर नहीं पाएंगें। पर जितनी भक्ति करने के हमारी सक्ति है उतना तो करें। भगवान का नाम जपने के सक्ति है न जपा करें। और वह अभी आचार्जों ने निश्चित किया है। स्री लप प्रहुपाद ने क्वा दिया है। सोलह मला जप करो। उसको इमन्दारी से आलष छोड़ करके करना चाहिए। हरे कृष्णा! हरे कृष्णा! हमारी दसा को वे जानते हैं, हमारे हिर्दे में ही हैं, और सब के सुहिर्द हैं, सब के हित ऐसी हैं, सुहिर्द हैं, और सभी लोकों के महा इस्वर हैं, सर्भग हैं, सर्व समर्थ हैं, तब चिंता है किस बात की, भगवान सब जानते ही हैं, और सब कुछ करने के सक्ति उन में है, पर इतना नहीं करना चाहिए, तब हमारे लिए जॉप भी कर देवे, हमसे जॉप होता नहीं है, क्या करें, भगवान सब कर सकते हैं, तो क्या हमारे लिए सुला मला जॉप नहीं कर देगें, इतना लचार नहीं बनना चाहिए, भगवान तो जीव दे दिये, शरीर स्वास्त रखे हैं, बोलने की सक्ति दिये हैं, तो अब दूसरी बात ना बोल करके, भगवान का नाम बोलते रहें, भगवान को प्रणाम करना चाहिए, और आख यदि ठीक है, तो, ग्रंथ पढ़ना चाहिए और जब आँख ठीक ना रहे तब सुर्दाहजी के समान भगवान को किवल प्रार्थना कर सकते हैं लेकिन पढ़ने की सकती है तो खुब पढ़ना चाहिए श्रुवन सकती है तो सुनना चाहिए जो हमको विशेष्टा भगवान दी है जो सकती दी है अपनी सकती को लगा देना चाहिए भगवान में जो सकती से बाहर है उन सब कृष्ण करेंगे जाशे लगवान प्रहुपार जो साथ मैं सकती है थेखे लगवान आपने अक्रीस रुच्छा भाष्ण में आपने ट्सापोरा क्लास दिया और जी आपने बता है जिस तरह के भगवान जो शर्णागत भगते है उनको जो शर्णागती स्विकारना चाहते है उन्हें भगवान शर्णागती देते है लिए कभी कभार माराजी भगती में हम प्रवचन सुनते है तो उच्छा रहते है भगवान को प्रणाम करते है लेकि तो आप चाहते हैं कि स्विच ओन हो बस सब कुछ हो जाए नहीं जो कहते हैं भागवान जो बात गीता में कहते हैं या भागवत में जो बोलते हैं उसको करना चाहिए और धैज रखना चाहिए भागवान समस्त भावतिक कामनाओं को नस्ट करेंगे पर कब करेंगे कितनी मतर में करेंगे वही जानते हैं हम लोग तक वर यही बता सकते हैं कि भागवान करेंगे उनके बचन से अहम ताम सर्व पाप भ्यो मुक्षई स्यामी मैं तुम्हे समस्त पापों से मुक्त करूंगा तुम सोच मत करो शोक मत करो टेंसन मत लो अर्जुन से कहते हैं तो हम लोग भगवान के बचन की ही व्याख्या करते हैं पर यह नहीं कह सकते हैं कि किस मिनट पर और किस में करेंगे भगवान ने इतना कहा है कि मैं करूंगा धायज रखो टेंसन मत लो हमारा जो करतब है वो करते रहे हमारा करतब है जब करना भगवान के नाम का भगवान के लिला कथाओं को पढना भगवान के उक्वदेश को पढना भगवान को प्रणा प्रणाम करना, भगवान का श्रिंगार करना, भगवान का दर्शन करना, तो यह करते रहें। और बीच बीच में मारणीज हम भगवान को प्रणाम करें और उठ करके यह सोचे कि हमारा सब बाप दूर हो गया ना। वह सोचने के आउसेक्ता नहीं, भगवान के वचन पर विश्वास कीजिए। हम जिनकी सरण में हैं, जिनके भक्त हैं वे सब करेंगे, क्योंकि उन्होंने वचन दिया है। गीता में बारम बार भगवान के वचन है। मेरी भक्ती करोगे, तो तुम परम सिद्धी को प्राप्त करोगे। यह भगवान के वचन परम सिद्धी हैं, वे ऐसे नहीं हैं, जैसे गली-गली में कोई समान बेचने वाला ब्यक्ती चिलाता रहता है, कि यह लो, यह लो, ऐसा कोई वचन नहीं है। वो निगम वचन है। निगम, जो नितराम गमयती, जो परम सिद्धी तक पहुचा देगा। जैसे गली में कोई समान बेचने वाला ब्यक्ती पुकारता चलता है, यह लीजिए, वो लीजिए। तो उसी प्रिकार का बचन हम सभी मालने, जैसे रिल्वे के बूत पर, कोई व्यक्ती बोलता है कि गाड़ी के आने का यह समय है। तो उसको भी हम यही समझ लें कि अभी वह साही है नहीं। वह ज्यादा प्रमारिक है उसकी अप्यक्छा। गल्ली में घूमने वाले बेक्ती के वचन से वह ज्यादा प्रमारिक है। तो सब प्रकार के वचनों से प्रम प्रमारिक वचन है। प्रम प्रमार है भगवान का वचन। और भगवान के वचन की हैं। तो हम लोग तो उनहीं वचनों को बोला करते हैं। पर विश्वास है विश्वास है कि विश्वव की वासना दूर होगी कॉब होगी वो वही जानते हैं तो हिर्दे में है ही भगवान हिर्दे को छोड़ करके दूर नहीं चले गया है वो तो रहा ही रहा हमारी इच्छा को समझते हैं उनको कब करना होगा जब करना होगा करेंगे पर हमारा जो करतब है वो तो करना चाहिए अपनी ड्यूटी करने चाहिए ठीक तरह से जब करते रहें मंगला आर्थी करते रहें उसमें लापरवाही की जरूत नहीं है तो छोड़ नहीं देना चाहिए तो यह सोचे कि अब बहुत दिन से मंगला आर्थी किया अब आज से स्टॉप कर दें तो उससे क्या फायदा होगा करते ही रहना चाहिए वो हमारा जीवन है भगवान का जब करना मंगला आर्थी करना भागवत सुनना गीता पढ़ना यह सब हमारा जीवन है करना चाहिए भगवान की बात में पूर्ण स्रधार रख करके अरे किस्ना अब मरा गीता बगवत गीता में तीन बार धर्म शब्द का अलग अलग संदर्पों में उल्ले खाया है जैसे दूसरे द्याय में कहते है कि आपको आपका वर्णाश्रम धर्म ख्रत्रिय का अदा करना चाहिए फिर बोलते है कि मैं धर्म स्थापना करने को आया हूँ लास्ट में अंत में अठरा दिया में बोलते है कि सब धर्म छोड़के मेरे शरण में आजाओ तो ये तीनों धर्म शब्द का अर्जुन तो पौने दो घंटों में अर्थ समझ गया है मगर जो पहली टिका या ताथ परिया जिस वहिष्णव अचारी ने किया होएगा उसने उसका अर्थ कैसे समझाया होएगा और वह आचारीय कौन थे जो जिसने फर्स्ट टाइम भगवद गीता के उपर टिका लिखा ताथ परिया लिखा अगर आप बता सकते हैं जिसने करने के लिए कायता है बहुत बिसाय अस्थाफित कर किया नहीं जाता है जैसे भागवत की कलास के बाद बहुत परकार की बाते नहीं की जा सकती है प्रस्ट पूछना चाहिए थोड़ा सचोटे में तो आप बिसाय रख रह रहे हैं सब्जेक्ट रख रहे हैं इन पर व्याख्या की नहीं जा सकती नहीं कम समय में अरे कृष्णा महाराजी महाराजी हमने सुना है एक काफी सारे लेक्चरों में कि नित्यानंद प्रभू कोई भक्त है जो भक्ति में आया है और भक्ति करने की विक्षा है और और भी बहुत सारी एक्षाय है उसके मन में तो नित्यान्द प्रभू जो है वो दूसरे एक्षाएं जल्दी पूरी कर देते हैं और बक्ती नहीं देंगे ऐसा तो कहां तक सत्या है ये बात तो इस शाएं बहुत होती है लेकिन इस शाओं की पूरती जल्दी होती है तो जैसे मान लिजे कोई भोजन कर लिया है और इसकी इच्छा है कि मुझे एक बिड़ी पीन को मिले कि भोजन के बाद कुछ लोग पीना चाहते हैं तो एक बार के सबते बात है मैं आपको बता रहा हूं मेरे गाउं में एक वती थी आये थे बर्सा हो रही थी तो हम लोगों ने उनको प्रसाद पवाया और प्रसाद पाने के बाद उनको कहें कि आप यहीं विश्राम कीजिये तो वो कहें हमको एक बीनी दिजे पिने के लिए तो हम लोगों ने कहा कि नहीं नहीं बीनी नहीं है यहां तो लगे कहने तो हमको क्यों खिलाया हम दुसरी जगह खा लिये होते हैं यहां क्यों खिलाया तो एक ब्यक्ति ने उनको ला करके एक बीनी दिया तब यह सुख से सोए है कि इस टत्काल इच्छाएं होती हैं हुए बहुत तुक्षे तो देवता लोग यहीं देते हैं हमको जो टत्काल इच्छा होती है तो उसको दे देते हैं लाकिन हमारी जो आवस्यक आवस्यक्ता है जर्म मिर्तु जराव्याधी इसका विनास और अमर जीवन की प्राप्ति जो हम केवल भक्ति से प्राप्त कर सकते हैं बैकुंठ प्राप्ति बैकुंठ में वास्क कि इन सब इच्छाओं की पूर्ति भक्ति से होती है और सभी इच्छाओं की पूर्ति भक्ति से हो जाती है इस स्लोप में यह कहा जा रहा है लेकिन उसमें देर होती है और कर्मजा सिद्धी छीप्रम भवती मान से लोके छीप्रम भवती ततकाल कर्म की सिद्धी होती है भक्ति में प्राप्ति किसी बस्तु की देर से होती है लेकिन कम्पलीट होती है देर से हो लेकिन अच्छा लाभ होया है सचना चाहिए जैसे कोई जल्दी सिदी चाहता है कि नहीं हमको इसी समय चाहिए हमको एक रुपया चाहिए बस इसी समय दुसरा बुधिमान में अग्त सुटता है मुझे करोड़ो रुपया चाहिए भले दस तिन के बाद ही मिले एक महीने के बाद या साल भर के बाद मिले तो साल भर के बाद चाहने वाला वो बुद्धिमान है कि आज आज मिलेगा तो अभी दोंगा लेकिन एक रुपया दोंगा और एक महिने के बाद हजार रुपया दोंगा अलो दर्वत परनाप प्रभुजी माराजी दर्वत परनाप बगुद्ध किता में बगवान ने कहा है जरा जरम मौक्षाए माम आस्लित जदन्तिये जरा बनन मौक्षाए माम आस्लित जदन्तिये लोग जो भी प्रियतन करें जो भी चड़ाकती लें वो मेरे आस्लित होड़ी जही है तब ही आपको व्यकूट पिलेगा जरा मौक्षाए मुक्त होना है तो भगवान का आस्लित लेना ही पड़ेगा दूसरे लोग स्वान जरा मृत्व के बंधन में हैं वे क्या मुक्त कर रहें माम आस्लित जदन्तिये मेरे आस्लित मेरा करके जदन्त करते हैं भग लग जरा मृत्व से मुक्त होने के लिए यह मृत्व केवल इसी समय नहीं है सब समय मरना होता है इस शरीर के बाद भी फिर जनम मिलेगा तो उसमें भी मृत्व है सब शरीरों में फिर मरना पड़ता है तो एक बार मर नहीं मरना है यह तो बारम बार मरना है और अनंत बार मरना पड़ेगा 84 लख योनियों में जितने सरीर हैं यह ब्रह्मा जी के लोग तक बार-बार मरना पड़ता है इसलिए इस मरण से भायभीत हो करके बुद्धिमान ब्यक्ति इसे मुक्त करने वाले की सरण लेते हैं क्रिष्ण की सरण लेते हैं जो भगवान उनको मुर्तु से मुक्त कर देते हैं एक बार केवल मरते हैं इस सरीर को छोड़कर के फिर उनको ऐसा सरीर नहीं मिलता है कि फिर मरना पड़े तो माम आश्रित्य जतन तिये भगवान का आश्रे ले करके और जतन करना चाहिए जतन, जतन का आश्रे यही भगती भगवान का नाम जब, भगवान को प्रणाम भगवान की पूजा यही जतन है तो उनका भगत पहले होना चाहिए भगत बन करके यह सब काम करें तो अच्छा हो आश्रित्य आश्रे ले करके तो इसमें आपका क्या अब्जेक्शन है भगवान की बातों बे बिश्वास है नाव भगवान स्पस्ट बोलते हैं जरा मरन मुक्षाया मामा श्रित जतन तिये बुढ़ापा के दुख से और मरन के दुख से मुक्त होने के लिए अश्रा के जतन करते हैं बुद्धिमान लोग और दुसरे मुर्ख लोग कोई चिंता नहीं करते हैं छोर दिये जनम लेना पड़े लाखों बार कोई बात नहीं जनम लेंगे मरेंगे फिर जनम लेंगे मरेंगे लेकिन इससे मुक्त होने के लिए जद्द करने जरूरी है तो भागत लोग ऐसे होते हैं जद्द करते हैं यह बहुत जरूरी है हम अपने कर्म बंधन का निवारन करने की चिन्ता नहीं करेंगे तो कौन करेंगा यदि भगवान के भाक्त हो गए तो तो वे करेंगे लेकिन वे भी कहते हैं जतंति जद्द करना चाहिए उसी को मैं कहा कि जितनी अपनी सक्ति है उतनी लगानी चाहिए नहीं तो फिर जनम होगा और पता नहीं कैसा जनम का यह मनुश्चि का शरील मिलेगा कि नहीं मिलेगा यह में बल्ली का देह मिलेगा यह कुते का देह मिलेगा यह देवता लोग प्रार्चना कराइग यह प्रभव हमको भारत बर्ष में जन्म दीजिए लेकिन इस मिर्थमत जन्म ऐसा जन्म जिस जन्म में आपका स्मर्ण हो जदत्र नह स्वर्ग सुखाव सेशितम स्विष्ट से सुक्त सचव कृत से सो भनम तेनाज नाभे स्मिर्थमत जन्म नहस्याद हमने बहुत बड़ा जग किया बड़े बड़े जग किये और बेदा देन किया और भी सुभकर्म किये दान किया उसके चलते स्वर्ग हमको मिला है हम स्वर्ग का सुक भोग रहे है परन्तु लाखो बड़ स्वर्ग का सुक भोगने में कोई भी लाभ नहीं है यदि हमारे सुभ कर्मों के पूर्ण फल में अगर कुछ बाकी है अभी स्वर्ग का सुख भोगना बाकी है पूर्ण फल बाकी है तो उसी पूर्ण के फल से हमको भारत बर्ष में जन्म दीजिए भारत बर्ष में हम पचास बर्ष या सो बर्ष की जिन्दगी भी जियेंगे तो वह भी ठीक है लाखों बर्ष वर्ग में जीने की अपेक्षा भारत बर्ष में थोड़े काल के लिए जीवन मिलना भी स्थेष्ट है स्मिर्ति मत जन्म स्मिर्ति मत आपके अस्मरण से जुक्त जीवन यही इस अध्याय में इस प्रसंग में मुख्य विशेज है भारत बर्ष की महिमा इस देश में जन्म मिलना बहुत ही कठिन है भगवान की क्रिपा से जन्म मिलता है और देवता लोग स्वर्ग में पश्ता रहे हैं वहाँ जन्म मिला है बड़ा बड़ा कर्म करने से लेकिन वे कह रहा है कि यदि हमने पुर्णे से प्राफ्ट किया स्वर्ग और स्वर्ग का सुख भगने में अगर कुछ बाकी है तो हमको भारत बर्स में जन्म दीजिए तो इस देश में जन में मिलना बड़ा दुरलब है और वह भी कृष्णा स्मरन से जुक्त जीवन बहुत अच्छा देह है समाज है तो इस देह का और समाज का लाभ उठाना चाहिए इतना लाभ देवताओं को भी नहीं मिलता है बली भारत भूमे शरीर भलो यह भला देश है भला स्थान है और यह मनुष्य शरीर उसमें मिला है बड़ा अच्छा है तो जो यह दुरलब बस्तवे मिली है इन बस्तवों से लाभ उठाना चाहिए हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 है कि जरा और बृतु से बचने के लिए भगवान का आश्रल देना और जत्न करना कौन ब्यक्ति चाहता है कि मैं इन भैलिर हो जाओ बुढ़ा हो जाओ बुढ़ापा में शरीर की सारी छमताएं सारी क्रिया सकती नस्त हो जाती है और मरना तो दुखद है ही मरना कोई नहीं चाहता है कौन चाहता है कि मैं इस समाज से बिदा हो जाओं और कुता के समाज में चला जाओं कोई नहीं चाहता है लेकिन होगा निश्चित शरीर छूटेगा और दूसरा शरीर मिलेगा तो जो वास्तविक समस्या है उससे छुटकारा लेने की चेश्टा करनी चाहिए। और बारम बार ब्याधी के अधीन होना बारम बार बुढ़ापा में पढ़ना और बारम बार मृत्व होना यह सब समस्या है भगवत गीता में भगवान इसकी वर संकेत कर रहे हैं। जन्म लेने में, मरने में और जन्म मृत्व के बीच में बुढ़ापा और रोगों के दुख को और दोस को देखना चाहिए अनुदर सुनम बारम बार देखना चाहिए जन्म लेने में, मरने में, बुढ़ापा में और रोगों में बहुत दोस है। दोस सबसे क्या है? दोस यह है कि भगवत तस्मृति में बाधा पड़ती है। और दुख तो सामने ही है, बुढ़ापा में दुख, रोगों में दुख, मरने में दुख, जन्म लेने में दुख, और दुख के साथ दोस है। दोस है कि भगवत तस्मृति बिनासों के चीज़े हैं। तो यही चार समस्याएं हैं। स्रिल्व प्रभपाज जी बारं बार इसको कहते थे। और कोई समस्या नहीं है मानुस्नमाज में। यदि कुछ अन की कमी है, यदि भश्त्र की कमी है, दवा की कमी है, तो यह असली समस्या नहीं, असली समस्या यह चार है। मरना पड़ेगा, जन्म लेना पड़ेगा, रोगों के अधिन होना पड़ेगा, और गुड़ापा से क्रस्त होना पड़ेगा, असली समस्या यह है, तो समत्याओं का मूल है, तो बारं बार जन मिर्टु में रहाना है। बारं बार जन मिर्टु में, और जन में मिर्टु से व्यक्ति मुक्त होगा, जर भगवान की भगती करेगा। और जन्म मिरतु से मुक्त हो गया तो बुड़ापा और रोगों से अपने आप मुक्ती हो जाएगी। इसलिए यह बहुत आवस्यक है कि इससे मुक्त होने के लिए भगवान का आश्रे लेकर के भक्ती करना है। उसे को यत्न करना कहते हैं। यत्नती। आखिर काम कर ही रहे हैं, संसार में जी रहे हैं, काम कर रहे हैं। तो जन्म मिरतु से मुक्त होने के लिए काम करें। भगवान का जप करें। भागवत पढ़ें। गीता पढ़ें। यह सब जत्न है। भगवान का स्मर्ण करेंगे तभी बैकूंठ जा सकते हैं। यही जत्न है। जतंती काई और थ नहीं है कि अब मुक्त होने के लिए कोई फैक्टरी खोलो। माला उठाना है। यही जत्न करना है। माला उठावें। भगवान का भजन करें। गीता पढ़ना चालू करें। सब काम कर ही रहें तो यह काम जरूर करें। माला पर भगवान का नाम जपना चलू करें। भगवान को प्रणाम करना। और भगवान के बारे में कुछ पढ़ना सुनना। यह आवस्यक है। हरे किसमा।